Hello my beautiful viewers, welcome our YouTube channel khan sister786। तो आज आपकी बहन, आपकी सिस्टर आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आई है, जिसमें वो आपको बताएगी कि अगर आपके असमय बाल सफ़ेद हो चुके हैं तो आप उससे कैसे छुटकारा पा सकते हो। ये एक होम रेमेडी है जो मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगी, जो आसानी से आप घर पे बना सकते हो और जो आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं उससे छुटकारा पा सकते हो। और इतनी इजी है और बहुत इजी से इंग्रेडिएंट से ये बन के तैयार हो जाएगी। एक ऑयल है जो आपके बालों को तंदुरुस्त रखेगा, हेयर फॉल रोकेगा और जो असमय सफ़ेद बाल हो रहे हैं उसको तो ये काला कर ही देगा। रेमेडी शेयर करने से पहले मैं आपसे बोलूँगी कि कोई भी चीज़ हम, अ, कोई भी रेमेडीज़ हुए या कुछ भी चीज़ हम, अ, अपने बालों पे या अपने हेयर पे और या स्किन पे अपन अप्लाई करते तो उसको कम से कम हमें पैच टेस्ट तो या तो पहले लेना ही चाहिए। और उसके अलावा भी आप कोई भी चीज़, अ, ट्राई करते हो तो कम से कम पेशेंस के साथ उसको ट्राई करें, क्योंकि हमें कम से कम एक महीने तक तो कोई भी रेमेडीज़ अपने, अगर हमें मतलब साइड इफ़ेक्ट नहीं हो रहा है उससे, तो हमें उसको कम से कम कंटिन्यू एक महीने तक तो करना ही चाहिए, तभी आपको रिज़ल्ट दिखते। क्योंकि हम कोई भी जादू की छड़ी या कोई मैजिक तो हम करते नहीं हैं जो आपने अभी करा और तुरंत आप को रिज़ल्ट दिखेगा नहीं। आपको कम से कम एक महीने तक उसको करना पड़ेगा, तब आपको रिज़ल्ट दिखेगा और रिज़ल्ट आपको ज़रूर दिखेगा। ये मेरी गारंटी है कि आपको रिज़ल्ट ज़रूर दिखेगा, क्योंकि जो इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें, अ, यूज़ करूँगी वो बहुत कम इंग्रेडिएंट्स है, ज़्यादा नहीं है, थोड़े ही है, ओनली दो इंग्रेडिएंट्स है और उससे आपको यकीनन फ़ायदा ज़रूर होगा। आपको कोई एक्स्ट्रा पैसे खर्च नहीं करने, होम रेमेडी है और आपको उससे फ़ायदा ज़रूर होगा। बालों का सफ़ेद होना कोई बुरी बात नहीं है, पर वो बुरी बात तब हो जाती है जब वो असमय, मतलब जब उसका समय नहीं होता पर वो हमारे बालों में आ जाते हैं, मतलब कि तीस और चालीस की एज में ही आने लग जाते हैं। और कोई कोई का तो ये बच्चों के भी आने लग जाते हैं, जो दस दस ग्यारह ग्यारह साल के होते हैं ना, उनके भी आने लग जाते हैं। तो हमें उससे दिक्कत है कि जो असमय सफ़ेद बाल हुए बिना समय के, जिनका टाइम नहीं था, बे टाइम ही आ गए। जैसे होता है ना कि बारिश का समय नहीं होता पर बारिश हो जाती है, तो हमें कितना, क्योंकि हम उसकी तैयारी करके रखते ही नहीं है और बारिश हो जाती है तो हमारा कितना नुकसान हो जाता है। वैसे ही असमय सफ़ेद बाल हमारे सर पे आ जाते हैं तो वो हमें दिखने में अच्छे नहीं लगते, हमें क्या किसी को भी दिखने में अच्छे नहीं लगते। तो उससे छुटकारा पाने के लिए आज ये रेमेडीज़ मैं आपके साथ में शेयर करूँगी, जिसको आप इस्तेमाल करोगे तो यानी कि यकीनन आपको बहुत फ़ायदा होगा इससे।
रेमेडीज़ बताने से पहले मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट हर बार की तरह करना चाहूँगी कि हम एक नई यूट्यूबर हैं और हमें आपके साथ की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो प्लीज़ गाइज़ हमारा सपोर्ट बने बने और हमारी वीडियो को आप आपके दोस्तों रिश्तेदारों में जितना हो सके उतना शेयर करें, क्योंकि हम इस इस चैनल पे आपके लिए बहुत सी वीडियो लाते रहते हैं। कुछ डी कुछ होम रेमेडीज़, कुछ फ़्लिपकार्ट मीशो के ऑफर्स और बहुत कुछ। तो प्लीज़ गाइज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप करिए, आपके परिवार में, आपके दोस्तों में सबसे करवाइए। और अगर वीडियो आपको पसंद आती है थोड़ी सी भी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और जो भी आपको कहना हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। तो चलो चलते हैं टॉपिक की तरफ कि इसके लिए आपको जो आपके असमय बाल सफ़ेद हुए उसके लिए आपको क्या चाहिए। उसके लिए आपको सबसे पहले जो चाहिए वो है कड़ी लीव्स। कड़ी पत्ता है तो सभी जानते हैं कि बहुत फ़ायदेमंद है। जब भी तो जो चीज़ हम खा सकते हैं वो हम लगाएंगे तो हमारे बालों के लिए भी बहुत फ़ायदा होगा। कड़ी लीव्स हम आ, कुछ भी आ, साउथ में आपने देखा होगा हर चीज़ में कड़ी पत्ता कड़ी पत्ता कड़ी पत्ता डलता है। कुछ भी सब्जी वगैरह री उसमें तड़के के लिए कड़ी पत्ते का इस्तेमाल करता है, क्योंकि कड़ी पत्ता हमारे लिए बहुत अच्छा रहता है। उसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है, भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। हमारे बालों के लिए तो बहुत ही अच्छा होता है, जो हमारे बालों को काला करता है, हमारे बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अगर हम उसको दही में मिला के लगाते हैं तो हमारे बालों को वो सिल्की करता है। मतलब इतना फ़ायदेमंद है कड़ी पत्ता हमारे बालों के लिए। तो जो सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स है वो है कड़ी पत्ता। उसके बाद हमें चाहिए नारियल का तेल। जी हाँ, उसके सेकंड जो इंग्रेडिएंट्स है जो वो है नारियल का तेल। और नारियल का तेल भी इस स्कैल्प के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ, स्किन के लिए हमारे और जो हमारे सर की स्कैल्प है उसके लिए भी नारियल का तेल बहुत अच्छा होता है। तो इसलिए आपको नारियल का तेल इसमें चाहिए। नारियल का तेल भी आप शुद्ध लीजिएगा, अच्छे ब्रांड का लीजिएगा, क्योंकि शुद्ध चीज़ें हमें ज़्यादा फ़ायदा देती है। ये तो आप सब जानते हो, मुझे ज़रूर बताने की ज़रूरत नहीं है। कड़ी पत्ता आप चाहो तो ऑनलाइन सूखा वगैरह ड्राई ड्राई मिलता है, वो भी मंगा सकते हो अगर वो आ, पर उससे बेहतर होगा कि आप अगर आपके यहाँ फ्रेश प्लांट हो इसका तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो आप जहाँ तक हो कोशिश करिएगा कि आप फ्रेश ही कड़ी पत्ता लें। अब आपको क्या करना है, एक गैस पर एक कटोरी के करीब आपको ऑयल लेना है नारियल का, और उसमें आपको पंद्रह से बीस पत्ते इसके डाल देना है। आप चाहो तो इसको आ, पीस के भी डाल सकते हो, पर आप चाहो तो उसको ऐसे पूरे पूरे भी डाल सकते हो। फिर इसको मद्दी मद्दी आँच में आपको पकाना है।
कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक इसको पकाएं मद्दी बच्ची मद्दी मद्दी आंच में। और उसके बाद जब ये थोड़े पक जाए पत्ते भी अच्छा, जब उसका तो इसको ओवरनाइट के लिए आपको रख देना जिस कढ़ाई में आप कोशिश करिएगा कि आप लोहे की कढ़ाई में इसे पकाएं, ठीक है। फिर जब हो जाए तो उसको रात भर के लिए ढक के रख दे और दूसरे दिन इसको छान के किसी कांच की बोतल में रख ले। अब इस तेल को आप जब भी नहाओ उसके दो घंटे पहले आपके बालों पे मसाज करनी है आपको अच्छी तरह से पूरे बालों पे लगाना है और फिर उसके बाद दो घंटे के बाद आपको हेड वॉश कर लेनी है। जी, ये आपको करना है। इससे आपके बाल यकीनन काले होने लग जाएंगे, पर कम से कम आपको एक महीने तक तो ये रेमेडी इस्तेमाल करनी है, तभी आपको रिज़ल्ट दिखेगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और आपके दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कीजिएगा। Thank you.